मैं लोग की फ्रेंड्स यहां पर हम कुछ प्रॉब्लम यहां पर देखते हैं सबसे पहले एक्जाम्पल नमबर 9 देखते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यह वाई लूप हमें यहां पर दिया हुआ है तो यह वाली statement जो है n is equal to n divided by 100 यह govern करेगी कि कितने number of times यहाँ पर आपका loop चलेगा division हो रहा है यहाँ यहाँ पर that means आपका log में आएगा answer और दो statements हैं तो यह हम यहाँ पर कह सकते हैं 2 into log n जिसका base 100 तो यह हमारा इतनी number of times हमारे क्योंकि दो इसलिए है because 2 statements है right and इतनी number of times आपका while loop चलेगा तो अगर आप इसका order आप निकालते हो तो 2 आपको पता है constant है उसको skip out हो जाता है तो इसलिए इसका जो answer यहाँ पर आपका निकलेगा वो निकलेगा order of log base 100 and यहाँ पर आपका in यह हमारा answer आया for example number 9 right I hope you are comfortable इसके बाद आप देखिए example number 10 देखिए यहाँ पर देखिए दोनों के दोनों statements जो है वो दोनों के दोनों आपके division है पहले n is equal to n divided by 2 and इसके बाद n is equal to n divided by 3 तो आप दोनों का जो net result होगा दोनों का जो net result होगा वो आपका base आएगा log के अंदर because division है right तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि 2 into 3 which is how much 6 तो इसका जो answer होगा वोगा order of log and to the base 6 this will be the answer to this question I hope you are comfortable with this है ना आईए इसके बाद example number 11 देखिए है यहाँ पर हमसे का गया है कि यहाँ पर देखिए एक statement number 1 जो है वहाँ पर हमने division operation perform किया है इस वाले में आपने हमने subtraction operation perform किया है तो मैंने आपको पताया था जो यह वाला operation होता है यह बहुत powerful होता है और सबसे ज्यादा affect करेगा by loop की execution पे right इसकी affection जो होगी वह यहाँ पर थोड़ी कम होगी in comparison to this right तो यह गवान करेगा इसलिए हम इसी को consider करेंगे and इसलिए जब by 2 है that means divided by 2 है and hence what directly हम यहाँ पर कांसर कह सकते है log n to the base 2 यह हमारा answer होगा for this particular question right I hope you are comfortable with this है ना and एक चीज़ यहाँ पर आप और देख सकते हैं जब हम यहाँ पर greater than 1 है and अगर greater than equal to यहाँ पर 1 करते हो जैसे कि for example इस वाली problem में किया हुआ था तो भी हमारे answers में ज्यादा फर्क नहीं पड़ता greater than equal to and greater than equal to 1 में ज्यादा changes नहीं पड़ते plus and minus 1 अगर आप करते हैं अगर आपके answers में वहाँ पर होता है number of times जो execute कर रहा होता है तो उसमें ज्यादा फर्क नहीं आता तो इसलिए जब भी आपका greater than 1 या is equal to do 1 होगा तो दोनों में आप similar जो approach होगी उसको follow करेंगे ठीक है I hope you are comfortable with this आईए एक और problem देखते हैं और आगे बढ़ते हैं